हे फ्रेंड्स welcome कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं angel messages and guidance for you. सभी रिलीजन, सभी कास्ट, सभी धर्मों के लोग, मेल फीमेल, सभी जेंडर्स के लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। सबके लिए ये रीडिंग इक्वली अवेलेबल है। इस रीडिंग को हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट पार्ट उनके लिए होगा जिनकी जन्म तारीख, डेट ऑफ बर्थ वन से फिफ्टीन के बीच में आती है। सेकेंड पार्ट उनके लिए होगा जिनकी डेट ऑफ बर्थ सिक्सटीन से थर्टी वन के बीच में आती है। थर्ड पार्ट उनके लिए होगा जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता या फिर जिनको पता है वो भी, सभी उस रीडिंग को कलेक्टिवली चेक कर सकते हैं। तो पॉजिटिव रहिए एंड जिस भी सुप्रीम पावर में आप बिलीव करते हैं उनसे आप ये मैसेजेस और ये गाइडेंस रिसीव कीजिए। Without wasting much time let's start. सबसे पहले चेक करते हैं जिनकी डीओबी आती है वन से फिफ्टीन के बीच में, जिनकी डीओबी आती है सिक्सटीन से थर्टी वन के बीच में, जिनकी, जिनको अपनी डीओबी पता है और नहीं भी पता, ठीक है, ये सबके लिए कलेक्टिव है। तो सबसे पहले जिनकी डीओबी आती है हमारी वन से फिफ्टीन के बीच में, अनलाइकली डिवाइन कह रही है कि आपके लाइफ में स्ट्रगल तो चल रहा है, ठीक है, और आप सेम स्ट्रैटेजी से उस स्ट्रगल से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हो। तो आपको सेम स्ट्रेटजी से बाहर नहीं निकलना, कुछ नई प्लानिंग्स करनी है, कुछ नए तरीके से एफर्ट्स लगाने हैं, सो that आप उस स्टक सिचुएशन से, प्रॉब्लम से, चाहे वो कैसा भी प्रॉब्लम हो, उससे बाहर निकल पाएंगे। लिसन टू योर इंट्यूशन, अपनी इंट्यूशन को सुनो और उसको फॉलो करो। आप बहुत इंट्यूटिव हो और आपकी इंट्यूशन आपको करेक्टली गाइड कर रही है, ठीक है। तो जिनकी डीओबी एक से पंद्रह के बीच में आती है, डिवाइन कह रही है कि अभी सिचुएशन फेवरेबल नहीं है। ये हेल्थ के रिगार्डिंग हो सकती है, वेल्थ के रिगार्डिंग हो सकती है, करियर और रिलेशनशिप के रिगार्डिंग हो सकती है। तो डिवाइन कह रही है कि अपनी इंट्यूशन को सुनने की कोशिश करो एंड उसे फॉलो करो। एक कार्ड मैं आपके लिए और निकालती हूँ फॉर मोर क्लैरिटी। फॉरगिवनेस, और जिन भी लोगों ने आपका जाने अनजाने दिल दुखाया है उन्हें माफ़ कर दो और अपनी लाइफ में पॉजिटिव होकर अपनी इंट्यूशन को सुनकर आगे बढ़ो, डेफिनेटली आगे प्रोग्रेस है। अब जिनकी डीओबी आती है सिक्सटीन से थर्टी वन के बीच में, उनके लिए है look for a sign. Divine आपको साइन दे रही है, सिग्नल्स दे रही है। हो सकता है आप लोगों को एंजल नंबर्स दिखते हो, सिंक्रोनिसिटी होती हो, सेम नाम सेम नंबर जगह जगह दिखते हो, या फिर बर्ड्स दिखते हो, कुछ नया आपके साथ होता हो, रिकंसीडर। और डिवाइन साथ में आपको ये भी कह रही है कि डिवाइन आपको साइंस दे रही है, उन साइंस को ध्यान से देखो और समझने की कोशिश करो। साथ ही में जो भी आपके प्लान्स हैं उनको रिकंसीडर करो, जल्दबाजी में कोई डिसीजन मत लो। Get more information. Again card वही आया है कि जल्दबाजी में आपको कोई डिसीजन नहीं लेना है, चाहे वो लव एंड रिलेशनशिप के रिगार्डिंग हो, करियर के रिगार्डिंग हो, हेल्थ के रिगार्डिंग हो, सोच समझ कर अच्छे से प्लान करके, अच्छे से अंडरस्टैंड करके कोई डिसीज़न लेना और अच्छे से टाइम लेकर डिसीज़न लो, कोई भी डिसीज़न लेने में जल्दबाजी मत करो। अब जिनको उनकी डीओबी पता है उनके लिए भी और जिनको नहीं पता है उनके लिए भी collective reading. If you believe, divine आपको कहते हैं कि जिन भी कामों के लिए आप एफर्ट्स लगा रहे हो, अगर आप बिलीव करते हो कि वो एफर्ट्स सक्सेसफुल होंगे तो वो hundred and ten percent successful होंगे। चाहे वो लव हो, रिलेशनशिप हो, करियर हो, हेल्थ हो, वेल्थ हो। अगर आपको लगता है कि आपके प्रयास डेफिनेटली आपके हार्डवर्क आपको पे ऑफ करेंगे तो वो hundred and ten percent pay off करेंगे। उन चीज़ों को कोई नहीं रोक सकता। और साथ ही में जो नेगेटिव चीज़ें हैं जो आपके लिए वर्क नहीं कर रही उनको let go करने की ज़रूरत है। अ ईयर फ्रॉम नाउ आप सबके लिए मैसेज है कि जिन भी चीज़ों के लिए आप प्रयास लगा रहे हो, अब से जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, बिकॉज ये टाइमलेस है, अब से वन ईयर के अंदर अंदर आपके वो काम बन जाएंगे। So may God bless you friends, have a good day, take care. अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, रेजोनेट की हो, तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. Bye for now, have a good day, take care.